Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये Mehandi Sangeet makeup look. अगर आप लोगों को ये makeup look अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखना और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बहुत ही ईजी सा मेकअप है, कोई भी कर सकता है। सो गाइस, जल्दी से मैं स्टार्ट करती हूँ ये वीडियो। ओके, तो सबसे पहले गाइस मैंने अपने फेस को कर लिया है मॉइस्चराइज़ और मॉइस्चराइज़र के लिए मैंने यूज़ किया है बायोटिक का मॉइस्चराइज़र। स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी होता है मेकअप के लिए। उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ Primer. ये है वेट एंड वाइल्ड का Primer, बहुत अच्छा और अफोर्डेबल Primer है। इसको मैं अपने टी जोन एरिया पे अच्छे से अप्लाई करूँगी और Primer लगाना बहुत ज़रूरी होता है गाइस, उससे हमारा एक स्मूथ बेस हमें मिलता है ताकि Foundation की जो लेयर हम लगाएंगे वो बहुत ही स्मूथ लगे। तो इसको अच्छे से डैबिंग मोशन में मैं अप्लाई कर रही हूँ और उसके बाद इसको वन मिनट के लिए मैं छोड़ दूँगी। सो गाइज़, अभी मैंने अप्लाई करना स्टार्ट किया है Foundation. ये है मेरा मेबलिन का Foundation, इसमें मेरा शेड है टू ट्वेंटी। इसको एक स्पॉन्ज की हेल्प से मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी। आप देख सकते हैं कि Foundation की शेड एकदम मुझसे कितनी मैच हो रही है मेरी स्किन टोन से। सो गाइज़, आपको भी ऐसा Foundation लगाना है जो आपकी स्किन टोन से एकदम मैच हो, बहुत ज़्यादा वाइट या बहुत ज़्यादा डार्क नहीं लगाना है। सो अच्छे अच्छे सो गाइज़, हमें Foundation को अच्छे से अपनी स्किन में ब्लेंड करना है ताकि हमारा मेकअप बिल्कुल भी केकी ना लगे। आप देख सकते हैं मैं कितने सॉफ्ट हैंड से इसको डैबिंग मोशन में अप्लाई कर रही हूँ। अब मैं अप्लाई करूँगी Concealer. गाइस, Concealer के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का फिट मी Concealer और उसमें मेरा शेड है ट्वेंटी सैंड। इसको मैं अपने हाईलाइटेड एरियाज़ पे अप्लाई कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। और मैं इसको भी सेम स्पॉन्ज की हेल्प से ब्लेंड करूँगी। ब्लेंडिंग में जिस एरिया पे मैंने Concealer अप्लाई किया है सिर्फ उसी एरिया पे करूँगी, इसको पूरे फेस पर मैं नहीं फैलाऊंगी क्योंकि Foundation हमने पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है, बट Concealer हम जिस जगह पे अप्लाई करते हैं वहीं पर ही हमको उसको ब्लेंड करना है। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा और स्मूथ बेस मेरा बन रहा है। तो गाइस, आपको भी थोड़ा-थोड़ा प्रोडक्ट लेना है ताकि आपका मेकअप बिल्कुल भी केकी ना लगे। अब आप देख सकते हैं मेरी स्किन एकदम फ्लॉलेस लग रही है, एकदम स्किन एकदम स्मूथ लग रही है। तो क्योंकि हमें ब्लेंडिंग में अच्छे से टाइम देना चाहिए, इसी वजह से हमारा मेकअप जो है अच्छा हो जाता है, एकदम नेचुरल लगता है। अब आप देख सकते हैं कि मेरा जो है ब्लेंडिंग अच्छे से मैं डैबिंग मोशन में कर रही हूँ। गाइस, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी मेकअप में ब्लेंडिंग करना। आई मेकअप हो या फेस मेकअप हो, आपको ब्लेंडिंग अच्छे से करनी है ताकि आपका मेकअप एकदम नेचुरल दिखाई दे। सो गाइज़, अब मैं अपने बेस को सेट करने के लिए यूज़ करूँगी Compact और Compact के लिए भी मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का फिट मी Compact. उसमें मेरा शेड है वन ट्वेंटी। सो इसको मैं अपने फुल फेस पर डैबिंग मोशन में अप्लाई करूँगी ताकि मेरा मेकअप अच्छे से सेट हो जाए। और जो भी प्रोडक्ट गाइज मैं इस वीडियो में यूज़ कर रही हूँ उन सब का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो हो गया है मेरा फेस मेकअप कंप्लीट। अभी मैं कर रही हूँ आई मेकअप। उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये स्विस ब्यूटी की Eyeshadow पैलेट। इसमें से मैंने पिंक शेड लिया है और इसको मैं अपनी आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ। मैं एक फ्लैट ब्रश ले रही हूँ और इसको अपनी आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ईजी मेकअप है, बहुत ईजी आई मेकअप है, इसको आप आराम से कर सकते हैं। आपको अपने हाफ आईलिड पर ये पिंक शेड अप्लाई करना है। आप देख सकते हैं मैं कैसे अप्लाई कर रही हूँ। इसकी पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा अच्छी है। So guys, pink shade apply करने के बाद मैं अप्लाई करूँगी ये ग्रीन शेड। मुझे बहुत प्यारा लग रहा था और ये मेरे ड्रेस से मैच भी हो रहा था, तो इसको मैं अपने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई करूँगी। ये आउटर वी पर मैं एक स्मॉल ब्रश की हेल्प से इसको अप्लाई कर रही हूँ और फिर उसके बाद एक ब्लेंडिंग ब्रश लेकर इन दोनों कलर्स को आपस में ब्लेंड कर दूँगी ताकि कोई भी हार्श लाइन ना रहे। अब आप देख सकते हैं मेरा आई मेकअप कितना प्यारा हो गया है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ Eyeliner और गाइस Eyeliner के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये लैक्मे का एब्सोल्यूट Eyeliner. ये मेरा फेवरेट Eyeliner है और बहुत ही अच्छी इससे मेरी विंग क्रिएट होती है। सो मैं अच्छी सी बड़ी विंग बनाकर अपने Eyeliner को कंप्लीट करूँगी। आप देख सकते हैं कि Eyeliner लगाने के बाद आई का लुक चेंज हो गया है। सो गाइस, इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी मस्कारा और मस्कारा के बाद मैंने ऑफ कैमरा अप्लाई कर लिए थे अपने आई लैशेज़। अब हम अप्लाई कर रहे हैं काजल। काजल के लिए गाइज़ मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्लू हेवन का काजल, बहुत ही अफोर्डेबल और बहुत ही अच्छा है। सो, अब मैं कर रही हूँ अपने फेस की ब्रॉन्जिंग और ब्रॉन्जिंग करने के लिए मैंने यूज़ की है सिवाना की फेस पैलेट। इससे आप देख सकते हैं ब्रॉन्जिंग करने से मेरे फेस की शेप कितनी ज़्यादा अच्छी हो गई है। अब मैं सेम पैलेट से Blush लूँगी और उसको अपने चीक्स पे अप्लाई कर रही हूँ। अपने नोज़ पर और अपने फुल फेस पर जो भी बचा हुआ प्रोडक्ट है उसको मैं अप्लाई कर लूँगी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा पिगमेंटेशन है इसका और एक ही पैलेट में हमें तीन चीज़ मिल जाती हैं। Highlighter के लिए गाइज़ मैं यूज़ कर रही हूँ ये मेबलिन का Highlighter. ये क्रीम Highlighter है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, इतनी अच्छी नेचुरल ग्लो देता है, मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है। आप देख सकते हैं एक बारी में लगाने पर मेरे फेस पर कितना अच्छा ग्लो आ गया है। तो इसको मैं अपने हाईलाइटेड एरियाज़ पर अप्लाई कर लूँगी और आप देख सकते हैं इंस्टेंट मेरे फेस पर ग्लो आ गया है। सो गाइज़, ये हो गया है मेरा फेस मेकअप कंप्लीट। अब मैं अप्लाई करूँगी इसको अपने आईब्रोज़ के नीचे भी, क्योंकि यहाँ पर भी हाईलाइटेड होकर बहुत अच्छा हमारा आई मेकअप दिखाई देता है गाइज़। सो ये कंप्लीट हो गया है। अब मैं अप्लाई करूँगी Lipstick और Lipstick के लिए भी मैं यूज़ कर रही हूँ ये मेबलिन की Lipstick. ये पिंक शेड है गाइस, शेड नंबर मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी इस Lipstick का। सो गाइज़, आप देख सकते हैं पहले मैंने Lipstick से लिप लाइन किया, उसके बाद मैं अपने लिप्स को फिल कर रही हूँ। इस Lipstick की खास बात ये है कि इसकी स्टेइंग पावर बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसका फुल रिव्यू मैंने अपने चैनल पर दिया, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देखना। एंड दैट्स इट गाइज, अभी मैंने अपनी ज्वेलरी पहन ली है और अपना ड्रेस भी मैंने पहन लिया है और ये हो गया है मेरा लुक कंप्लीट। बहुत ही सिंपल स्वीट सा makeup look है। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।